एगरी बेटिया दो कुल तो महकाती है पर उससे बड़ा अगर कोई काम करता है तो वो बेटा करता है कभी हमने यह सोचा कि उस बेटे को कभी पूछा कि तेरे दिल में क्या है बेटी को तो दो घर मिल जाते है बस उस बेटे को तीन घर संबालने पड़ते है कभी ये चीज़ पे गौर किया किसी ने भाई क्या होता है भाई सिर्फ रक्षा बंदन पे आके राकी बांदो पैसा लो वो भाई होता है नई भाई बोले तो एक फिलिंग होती है जो हमको सारे रिष्टे हमको हम डूनते है पड़ भाई और बेहन का रिष्टा हमें वो परमात्मा देता है जब हमने कोई ऐसे कर्म किये होगे जो इन जैसे भाई हमको मिलते है भाई भाई क्या सोचता है पता है बेहन जब छोटी होती है तो मम्मी पपा बोलते है कितने साल ये रहेगी हमारे साथ तो भाई अपनी सारी इच्छाय रोक देता है भाई जब थोड़ा बड़ा होता है अरे बेहन की शादी करनी है तू नौकरी पे लग जा तभी भी उसकी सारी इच्छाय रोक देता है जब शादी होती है बीवी आती है वो उसको बोलती है मेरे ये ड्रिम्स अरे उसके ड्रीम्स का क्या, उसका क्या, जो भाई होता है ना, वो अंदर ये अंदर तीन परिवार चलाता है, पहले माबाप के साथ, बीवी के साथ, और लास्ट अपनी बहन का घर, ये मामेरा ऐसा ही नहीं होता है, हम से बोलते हैं, अरे ग्यारा लाक रो इस मामेरों की दो पॉस, अरे क्या ग्यारा पाच, अरे ये तो सोचो, उस भाई ने कितनी मैनत की होगी, बचपन से उसने जब जोड़ा होगा, जब से वो काम करने लगा होगा, तब जाके वो मामेरा करता है, तो कभी भी हम किसी भी मामेरा में जाये, प्लीज ये ना बोलो कि उसने इतना ही झाल